हेलो स्टूडेंट, हम लोग इस वीडियो में biology की वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट डिस्कस करेंगे, जिसके थ्रू आप नर्सिंग paramedical pharmacy 2020 entrance exam qualify करके आप नर्सिंग paramedical Pharmacy के बैचलर एंड डिप्लोमा डिग्री कर सकते हैं और इसी वर्ष कर सकते हैं, क्योंकि मेरे चैनल पे physics chemistry biology तीनों के ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन कराए जा रहे हैं और कॉन्सेप्ट ट्रिक और थ्योरी जो है वो ये लॉकडाउन के बाद कराए जाएंगे, बट अभी क्वेश्चन कराए जा रहे हैं। तो आप लोग क्वेश्चन के माध्यम से अपना कॉन्सेप्ट क्लियर कर लीजिए और सिलेक्शन आप लोग के लिए आसान भी हो जाएगा। तो आप लोग स्टूडेंट लास्ट तक सभी क्वेश्चन एकदम डिस्कस करके एकदम क्लियर कॉन्सेप्ट कर लीजिए। अगर कोई भी दिक्कत होती है क्वेश्चन में तो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नंबर, मेरा व्हाट्सएप नंबर, आप वहां से जानकारी ले सकते हैं। बट स्टूडेंट आप लोग को पर डे एक दिन लगभग छः से आठ घंटा पर डे लगातार कंटिन्यू जब से जब तक एग्ज़ाम नहीं हो जाता आप लोग को आठ से दस घंटे, कितने घंटे आप लोग नोट कर लीजिए, आठ से दस घंटे, क्योंकि आप लोग को भूल जाता है कितने घंटे पढ़ना ही है। तो आठ से दस घंटे एकदम डेली आपको पढ़ना है, रूटीन बनाइए। तीन से चार घंटा मेरे चैनल पे physics chemistry biology के करिए। और स्टूडेंट आप भी वहाँ से प्लेलिस्ट में जाएंगे, प्लेलिस्ट में अलग-अलग तरह की वीडियो हैं, आप सभी पुरानी वीडियो भी देखिए, वो, वो भी important, very most important question है। तो आप लोग वहाँ से प्लेलिस्ट में जाइए और पुरानी वीडियो भी देखिए। तो स्टूडेंट चलिए हम लोग important question 132 number very most important question है और क्वेश्चन ये पूछा ही जाता है, पिछली बार भी पूछा गया था। कहता है फाइव किंगडम ये approach of classification was suggested by. Question कह रहा five system, five kingdom classification system किसने दिया था? तो ऐसे ही याद आना चाहिए, आर एच व्हिटेकर ने फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन सिस्टम दिए थे। लेकिन आप लोग को ये भी याद होना चाहिए, ये आप लोग नोट डाउन कर लीजिए कि थ्री किंगडम क्लासिफिकेशन सिस्टम जो था वो E Ernst Haeckel, E R N S Ernst Haeckel, H A E C K E L, Haeckel ने दिया था। ये थ्री किंगडम क्लासिफिकेशन सिस्टम इन साइंटिस्ट ने दिया था, ये भी नोट डाउन कर लीजिए। Four, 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 four kingdom classification system किसने दिया था? तो ये दिए थे C O P E Copeland, L A N D, Copeland लिख लीजिए। और पूछे जाने के चांस ये हैं, फाइव किंगडम दिया गया, सिक्स किंगडम क्लासिफिकेशन सिस्टम किसने दिया था? तो ये इम्पॉर्टेंट है, C A R L Carl Woese, W O E S E Carl Woese एक साइंटिस्ट ने, उन्होंने सिक्स किंगडम क्लासिफिकेशन सिस्टम दिया था। और फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन सिस्टम में क्या क्या आता है? मोनेरा आएगा, प्रोटिस्टा आएगा और फंजाई, प्लांटी और एनिमेलिया। और जो सिक्स किंगडम क्लासिफिकेशन सिस्टम दिए थे कार्ल हुज ने, उन्हीं, उन्होंने मोनेरा को दो दो फाइलम में डिवीजन कर दिया था। कौन कौन? Eubacteria, E U B A C T E R I, eubacteria and एक और क्या था, आर्की बैक्टीरिया में डिवाइड कर दिए थे। इसीलिए ये हो गया था कितनी, सिक्स किंगडम क्लासिफिकेशन सिस्टम हो गया था जो कार्ल हूज ने दिया था। तो ये लोग आप लोग नोट डाउन कर लीजिए। Next question number important question ये भी है, which of the following is not a part of transcription unit in DNA. कह रहा है जब डीएनए ट्रांसक्रिप्शन होता है, डीएनए से क्या बनता है, आरएनए बनता है, तो उस यूनिट में क्या क्या होता है, प्रमोटर होता है जो फाइव एंड पे होता है। प्रमोटर क्या होता है, ये बाइंडिंग साइट प्रोवाइड करता है आरएनए पॉलीमरेज के लिए, तो प्रमोटर होता है। ये देख लीजिए प्रमोटर तो होता ही है। ये फाइव एंड स्ट्रीम पे होती है, फाइव एंड अप स्ट्रीम पे होती है। और ये ये जो कह रहा है सेकंड क्या कह रहा है, सेकंड कह रहा है स्ट्रक्चरल जीन। तो स्ट्रक्चरल जीन तो होती है, स्ट्रक्चरल जीन जो होती है ये टेम्पलेट स्टैंड ट्रांसक्रिप्शन जोन इसी को कहते हैं, जहाँ पे ट्रांसक्रिप्शन होता है इस ये स्ट्रक्चरल जीन होती है। और थर्ड कह रहा है इंड्यूसर, इंड्यूसर तो लैक ओपेरान में ये लैक्टोज होता है, जो शुगर होता है, ये वर्क करता है किसमें, ये लैक ओपेरान में। तो यही ऑप्शन सही हो जाएगा जो कि ट्रांसक्रिप्शन यूनिट नहीं है। टर्मिनेटर क्या होती है, टर्मिनेटर थ्री इंड डाउन स्ट्रीम होती है, जहाँ पे ट्रांसक्रिप्शन स्टॉप साइड हो जाती है, स्टॉप हो जाती है। तो ये तो तीनों क्या होते हैं, ट्रांसक्रिप्शन यूनिट होते हैं, बट इंड्यूसर नहीं होता। तो ऑप्शन नंबर थर्ड सही हो जाएगा। निम्नलिखित में कौन सी डीएनए की प्रतिलेखन इकाई का भाग नहीं है, वो है inducer. Option number third correct हो जाएगा। Next question number, the largest ecosystem of the earth is. कह रहा लार्जेस्ट इकोसिस्टम, पृथ्वी पर सबसे बड़ा पारिस्थितिक तंत्र है कौन सा है, तो ऑप्शन नंबर 134 का नंबर दो, दो सेकंड ऑप्शन सही हो जाएगा। बायोस्फीयर जो होता है लार्जेस्ट इकोसिस्टम होता है अर्थ का, पृथ्वी पर सबसे बड़ा पारिस्थितिक तंत्र जो होता है वो जैवमंडल होता है। ऑप्शन नंबर सेकंड करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर कह रहा है zoological name of domestic dog. Dog mean क्या होता है, कुत्ता होता है। तो अगर डॉग नहीं पूछ रहा है ऐसे याद कर लीजिए, कैट, कैट किसके लिए होता है, डॉग के लिए। तो कैनिस फैमिलियरिस यहाँ सी है, बट ये डॉग के लिए होता है। ऑप्शन नंबर थर्ड सही हो जाएगा। डोमेस्टिक डॉग के लिए साइंटिफिक नेम जो होता है कैनिस फैमिलियरिस होती है, और कैट के लिए फेलिस, फेलिस फैमिलियरिस होती है। तो ये ऑप्शन थर्ड सही हो जाएगा। डोमेस्टिक डॉग का क्या होता है, डोमेस्टिक डॉग जो होती है घरेलू कुत्ते का जंतु वैज्ञानिक नाम कैनिस फैमिलियरिस होती है। Next question number 136 number question important question है। कह रहा है yes heart of heart is, heart of heart किसको कहते हैं, तो एस ए नोड को कहते हैं। Heart of heart S A node को कहते हैं, जो कि कहाँ पे Heart of heart, heart में एस ए नोड होती है, कहाँ पे होती है? ये राइट एट्रिया में होती है, राइट वेंट्रिकल में नहीं, राइट एट्रिया में होती है, जो कि राइट एट्रिया की वाल को यह कॉन्ट्रैक्शन करवाता है। क्या एक्शन पोटेंशियल जनरेट कहाँ से होती है? एस ए नोड से। तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट करेक्ट हो जाएगा। हृदय का हृदय है S A node, first option सही हो जाएगा। Next question number, the special contractile protein actin is found in. Actin की बात कर रहा है, मायोसिन की बात नहीं कर रहा है। तो एक्टिन जो होती है वो पतली होती है, तो आई बैंड ही सही हो जाएगा। आई बैंड पतली होती है, थिन होती है, और ये एक्टिन की बात कर रहा है पतली, तो ऑप्शन नंबर सेकंड सही हो जाएगा। थिन मिला filaments of I bands, option number second correct हो जाएगा। यहाँ ए बैंड दिया गया है, ये थिक होती है और मायोसिन होती है, तो ये नहीं सही होगा, ऑप्शन नंबर सेकंड ही करेक्ट हो जाएगा। Next question number, next question number क्या कह रहा है? Duct of Wirsung is associated with. Duct of Wirsung ये एक ग्लैंड होती है, ये किससे जुड़ी हुई होती है? विरसुंग की नलिका में से संबंध होती है, किससे संबंध होता है? गाल ब्लेडर, पैंक्रियास से, third option salivary gland, fourth option urethra. तो ऑप्शन नंबर सेकंड ये सही हो जाएगा, पैंक्रियास से ये एसोसिएट करती है, जुड़ी हुई होती है। ये डक्ट्स ऑफ वर्संग्स होती है, ये क्या होती है? ये पैंक्रियाज में ये भी पूछता है कौन सी हेटेरोक्राइन ग्लैंड है, तो पैंक्रियाज होती है, क्योंकि इसमें एक्जोक्राइन और एंडोक्राइन दोनों ग्लैंड्स होती हैं। तो पैंक्रियाज ऑप्शन नंबर सेकंड सही हो जाएगा। Duct of Wirsung exocrine gland का पार्ट होता है जो कि पैंक्रियाज में होता है। Next question number 139 number question, very most important question है, और हीमोफीलिया का ये क्वेश्चन है जो कि इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। Haemophilia is hereditary disease, the genes for the disease is located in. ये देख लीजिए हिंदी में, हीमोफीलिया एक वंशानुगत बीमारी है, इस बीमारी के जीन निम्न में स्थित होते हैं। कहाँ पे स्थित होती है? तो आप लोग ये देख लीजिए, हीमोफीलिया हेरिडेटरी डिजीज होती है, the genes for disease located होती है। फर्स्ट ऑप्शन कह रहा है 21 chromosome, second option all autosomes पे, थर्ड ऑप्शन साइटोप्लाज्मिक डीएनए में, और फोर्थ ऑप्शन सेक्स क्रोमोसोम। अगर यहीं पे 22 देखे ना 23 दिया होता तो ऑप्शन यही हो जाएगा। ट्वेंटी थर्ड जो होती है क्रोमोसोम पे ये बीमारी होती है, इफेक्ट होता है 23 नंबर क्रोमोसोम पे, तो ये फर्स्ट ऑप्शन नहीं सही होगा क्योंकि यहाँ 21 दिया गया है, और ऑप्शन नंबर इसमें फोर्थ सही हो जाएगा, सेक्स क्रोमोसोम या डिजीज होती है। हीमोफीलिया जो होता है क्या होता है, इसमें नॉन स्टॉप ब्लीडिंग, अगर हल्का सा भी कट लग जाता है तो ब्लीडिंग लंबे समय तक होती है, वो क्लॉटिंग नहीं होता है। और ये क्या होती है, जो हीमोफीलिया होती है वो sex S E X sex L I N K E D sex linked recessive R E C E double S I V E recessive disease होती है। ये भी क्वेश्चन पूछा जाता है, ये सेक्स लिंक्ड रिसेसिव डिजीज होती है, कौन? हीमोफीलिया होती है। इसमें क्या होता है, इसमें जो होता है ब्लड का क्लॉटिंग नहीं होता, लंबे समय तक बहती है। ये भी क्वेश्चन पूछा गया था किसको रॉयल डिजीज कहते हैं, तो रॉयल डिजीज हीमोफीलिया ही होती है। यह क्वीन विक्टोरिया एक थी, एक वहीं वही कैरियर थी। इस डिजीज़ की कैरियर कौन थी? क्वीन विक्टोरिया। तो ऑप्शन नंबर फोर्थ सही हो जाएगा, ये सेक्स लिंक रिसेसिव डिजीज होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कह रहा है which one of the following cells produce IgM antibody. निम्नलिखित में से कौन सी कोशिकाएँ आईजीएम एंटीबॉडी बनाती हैं? तो आईजीएम एंटीबॉडी जो है वो बी लिम्फोसाइट सेल्स होती हैं, वही बनाती हैं। तो ऑप्शन नंबर देख लीजिए, origin B cells, developing B cells और मास्ट सेल और फोर्थ ऑप्शन माइक्रोफेज। तो ऑप्शन नंबर सेकेंड ही सही हो जाएगा, डेवलपिंग बी सेल्स जो होती हैं ये आईजीएम बनाती हैं। आईजीएम को एक दर्शाते शो क्या करते हैं, म्यू से, म्यू से शो करते हैं। और इसका मॉलिक्यूलर वेट पूछता है किसका सबसे अधिक होता है, तो एंटीबॉडी जो होती है तो यम का सबसे अधिक ही होता है। ये क्या होती है, यम जो होती है, आईजीएम जो होती है, आईजीएम ये फर्स्ट एंटीबॉडी होती है। फॉर्म कहाँ से फॉर्म होती है, तो फीटस से होती है। तो ऑप्शन नंबर सेकंड सही हो जाएगा, डेवलपिंग बी सेल से। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर और, और क्या दिया गया, ऑर्निथोराइंकस इज ए। ऑर्निथोराइंकस क्या होता है, फॉसिल्स बर्ड होती हैं, फ्लाइटलेस बर्ड होती हैं, connecting link between reptiles and bird होती हैं, या फोर्थ ऑप्शन मैमल्स। तो ऑप्शन नंबर फोर्थ ही सही हो जाएगा, मैमल्स है। ये ऐसे भी क्वेश्चन पूछा जाता है कि ऑर्निथोराइंकस जो होता है ये क्या होता है, तो ऑर्निथोराइंकस एक मैमल्स होता है। मैमल्स क्या है, मैमल्स होता है जो मैमल्स सभी जितने भी मैमल्स होते हैं क्या देते हैं, ये क्या देते हैं, बच्चे जन्म करते हैं। बट ये एक्सेप्शन है जो ऑर्निथोरिंकस प्लेटिपस, इसी का नाम ये एक होता है, ये भी नोट डाउन कर लीजिए। ऑर्निथोरिंकस या P L A T Y platypus, platypus इसकी इसी को कहते हैं, प्लेटिपस ये इसका नाम है, P L A T Y P L A T Y P U S platypus भी कहते हैं। और ये क्या देता है, ये मैमल्स है जो क्या देता है, एग देता है। ये भी पूछा ही जाता है क्वेश्चन, वो कौन सा मैमल है जो अंडा देता है, तो वो ऑर्निथोरैंकस है, प्लेटिपस है। तो ये आप लोग नोट डाउन कर लीजिए, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पिछली बार ही पूछा गया था। फोर्थ ऑप्शन करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर और ये देख लीजिए, ऑर्निथोरिंकस निम्न में से एक है, तो ये स्तनधारी होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है 142 paralysis of muscles of mastication would be due to loss of function of the of the cranial nerve. चबाने वाली मांसपेशियों का अंगघात निम्न मस्तिष्कीय नाड़ी के कार्य के कार्य क्षमता के अभाव के कारण होता है। अगर कौन सी जो मोटर नर्व्स होती हैं वो इफेक्ट हो जाती हैं तो मैस्टिकेशन चबाने में आपको दिक्कत होती है। तो क्रेनियल जो क्रेनियल मोटर नर्व होती है सेकंड होती है, फर्स्ट ऑप्शन कह रहा थर्ड, सेकंड फाइव और थर्ड ऑप्शन कह रहा सेवन और फोर्थ ऑप्शन नाइन। तो ऑप्शन नंबर इसमें सेकंड ऑप्शन सही हो जाएगा। जो ट्राइजेमिनल क्या होती हैं, मोटर नर्व होती हैं, T R I G E M I N A L trigeminal Motor nerve, M O T O R motor, N E R V E motor nerve जो होती हैं ये इफेक्ट होता हो, हो जाती हैं, जिससे मेस्टिकेशन में दिक्कत होती है। तो ऑप्शन नंबर इसमें कौन सा, ऑप्शन नंबर सेकंड सही करिए, फाइव ट्राइजेमिनल नर्व होती हैं मोटर नर्व, इसी के इफेक्ट से मैस्टिकेशन में दिक्कत होती है। Next question number, liver fluke belong to the phylum. Liver flukes होती हैं, लीवर फ्लूक को क्या कहते हैं? लीवर फ्लूक जो होती हैं ये किस फाइलम से बिलोंग करती हैं? लीवर फ्लूक को फैसियोला भी कहते हैं। तो ऑप्शन नंबर इसमें फर्स्ट ऑप्शन एस्केलमेंथीज दे रहा है, B option Platyhelminthes, third option Annelida और फोर्थ ऑप्शन टीनोफोरा दे रहा है। तो ऑप्शन नंबर इसमें सेकंड प्लेटीहेलमिन्थीज ऑप्शन सही हो जाएगा। लीवर फ्लू बिलोंग करती हैं प्लेटीहेलमिन्थीज। ये भी क्वेश्चन पूछा जाता है कि फैसियोला जो होता है लीवर फ्लूक होता है, उसमें एक कौन सी ग्लैंड पाई जाती है? तो उसमें एक महलीज ग्लैंड पाई जाती है, M E H L I S Mehlis gland पाई जाती है। ये रिप्रोडक्शन में वर्क करती है, ये फीमेल के रिप्रोडक्टिव पार्ट होते हैं महलीज ग्लैंड, वहीं पे पाई जाती है। ये भी क्वेश्चन पूछा गया था, महलीज ग्लैंड कहाँ पाई जाती है? तो लीवर फ्लूक में। ये भी पूछ सकता है कि महलीज ग्लैंड किस फाइलम में पाई जाती है? तो प्लेटी हेलमिन्थीज में पाई जाती है। ऑप्शन नंबर सेकंड सही हो जाएगा। Next question number 145 Graafian follicle, ये ये next question 144 number question हम लोग नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे स्टूडेंट, तो वीडियो लंबा हो जाता है तो आप लोग स्किप करते हैं। चलिए स्टूडेंट, आप लोग ज़रूर मेरे चैनल, मेरा जो यूट्यूब न्यू चैनल है तो आप लोग प्लीज़ अपने स्टूडेंट जो नर्सिंग paramedical Pharmacy 2020 में ही करना चाहते हैं उन स्टूडेंट को तो आप लोग ज़रूर शेयर करें और अपने व्हाट्सएप ग्रुप में शेयर करें। और न्यू चैनल तेज़ी से आप लोग ग्रो कराइए, 1000 सब्सक्राइबर जल्दी हिट कराइए मेरे ही चैनल पे। तो चलिए thank you, thank you student. Next video में हम लोग बेस्ट क्वेश्चन के साथ मिलेंगे और इसी चैनल पे। थैंक यू, धन्यवाद।